हलो मैं अर्विंद कुमार सिंग, ब्रेन ट्रेनर, फ्राम, ब्रेन मुस्टर स्कोल, वाराण से, आज मैं बताना चाहता हूँ कि ड्रेन का भोजन क्या है, तो यदि ड्रेन को स्ट्रॉंग करना है, तेज करना है, तो एक्सरसाइज करें, पनायाम करें, और कम से कम आठ ग्लास पानी करती है, यानि आठ ग्लास चोटे ग्लास से मतलब नहीं है, कम से कम ड्रेन लिटर पानी, दिन में कम से कम ड्रेन लिटर पानी पी, हल्दी भोजन लें, एक्सरसाइज करें, आधे विंटे सुवाए, आधा विंटे साम, और खाने के समय जल ग्राण करें, खाने के एक गंटे अठारे निट पाद जल ग्राण करें, कम से कम आठ गंटे, कम से कम पाच गंटे अधिक से लिएक आठ गंटे सुण, सोने से पहले, अच्छे विचार, जो आपकी एक्षा है, जो आपने जिवन में चाहते हैं, इसे सोचें, एज यू, थिंग, एज यू गेट, इस प्रिंस्पल, अफ लाइफ, जैसा आप सोचते हैं, जैसा पाते हैं, इसलिए, हमारे सास्त्रों में कहा गया है, कि, अच्छा वोलें, क्योंकि, दिन में एक बार, सरसुटी का भाइस होता है, इसका मतलब, समय निरदारित नहीं किया गया है, विस डैट, हमेशा अच्छा वोलें, और अच्छी नीट सोएं, और अच्छे विजार, करें, अपने लिए, विश्रों के लिए, सब के लिए, कवीब ने कहा है, दाई आखर वे उनका पड़े सुटानी था, और दो अक्षर हरी का है, तो हरी तक पहुँचने के लिए, अपने लाइफ में लाना होगा, बिना प्रेम के इस वर तक नहीं पहुँचा जा सकती, या हम भी कहें, बिना प्रेम के, हम अपने जिवन में सफल नहीं हो सकते, सब से प्रेम करें, और, सब के कल्यान के बारे में सोचें, ब्रेन का पोजन आक्सीजन है, जल है यानि वाटर है, और विटामिन ई है, आक्सीजन हम प्राणायाम के माध्यम से, मिले सकते हैं, जो वेलकूल फ्री है, वाटर, प्रतिदिन, बड़े गलास, आठया दस बड़े गलास लेकर, अपने ब्रेन में पहुचा सकते हैं, और विटामिन ई है, विटामिन ई है, बादां, मुंखली, अप्रेत अनुपनाच, इत्यादी, प्रेकर, हम अपने ब्रेन को स्वस्ट कर सकते हैं, यह हमारे ब्रेन का कोजन है, जो दिन हम प्यास के पावने चुने से, यह होता है, स्वाप होता है, यह कहना चाहता हूँ, प्रेकर, सौच के पहले, कम से कर, तीन ग्लास, पाणी पाणी, पाणी इसी भी मौसम में, बुम्बुना पाणी बोना चाहिए, क्योंकि हमारा सिस्टम जो है, आपानी अच्छ करता है, जो आपानी लेते हैं, तो हमारा सिस्टम को दर्म करने में, इनवी लॉस करता है, हम पोजन इनची के लिए लेते हैं, अवी लॉसरा की लेते हैं, पुर्शा की लेते हैं, हमारा की लेते हैं!